Good morning everyone. हमारा आज का टॉपिक है अनुवाद। मतलब कि जो हिंदी में अगर हमारे पास कोई वाक्य है तो हम उसे संस्कृत में कैसे चेंज करेंगे। तो जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि अगर हमें धातु रूप और शब्द रूप ये दो टॉपिक्स क्लियर हैं तो हम इस टॉपिक को इजीली समझ सकते हैं। और अब हम पढ़ेंगे तो हमें साथ साथ धातु शब्द रूप की इम्पोर्टेंस भी पता चल जाएगी यहाँ पे जो है। तो हमें यहाँ पे सिर्फ मतलब कुछ चीज़ें ही हैं जो याद करनी है, बाकी वही होगा कि हम उस चीज़ को हर जगह अप्लाई कर सकते हैं। तो जो सबसे पहले है कि स तौ ते त्वम युवाम यूयम अहम आवाम वयम, हमें इसको इसी सीक्वेंस में याद रखना है। फिर अगर हमें जो धातु रूप है वो भी आते हैं तो हम इजीली संस्कृत में एक वाक्य को कन्वर्ट कर सकते हैं। स का मतलब वह, तौ वे दोनों, ते वे सब, त्वम तुम, युवाम तुम दोनों, यूयम तुम सब, अहम मैं, आवाम हम दोनों, वयम हम सब। तो ऐसे अगर हम स्टार्ट करते हैं लट लकार से, तो पट धातु हम पढ़ चुके हैं, लट लकार हम लिख सकते हैं। हमें सिर्फ जो मतलब पहचान याद रखनी है, ती तय हंती, सी थ थ, आमी आव आम। बाकी तो जो भी धातु रूप आएगा हम उसके अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। तो लट लकार यानी कि प्रेजेंट टेंस। तो जैसा कि हमारे पास वाक्य होगा तो वाक्य से हमें उसके टेंस का तो पता चल ही जाएगा, और फिर टेंस का पता चलने से हम लकार कौन सा इस्तेमाल करना है हमें वो भी पता चल जाएगा। तो अब जैसे हम वाक्य एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। सबसे पहले है वह पढ़ता है। तो वह का मैंने बताया सह है जो उसका हिंदी में है वह। फिर पढ़ता है, जैसे प्रथम पुरुष के एक वचन में स लिखा हुआ है और प्रथम पुरुष के एक वचन में विभक्ति में क्या है पठती, तो हो जाएगा सह पठती। फिर वे दोनों पढ़ते हैं, प्रथम पुरुष के द्विवचन में तौ लिखा है और धातु में क्या है पठते है, तो तौ पठते है। फिर वे सब पढ़ते हैं, प्रथम पुरुष के बहुवचन में ते है और धातु में क्या है पठंती, तो ते पठंती हो जाएगा। फिर तुम पढ़ते हो, प्रथम पुरुष के एक वचन में है त्वम और धातु रूप में क्या है पठसी, तो त्वम पठसी। तुम दोनों पढ़ते हो, मध्यम पुरुष के द्विवचन में है युवाम और धातु में क्या है पठते हैं, तो युवाम पठते है हो जाएगा। तुम सब पढ़ते हो, मध्यम पुरुष के बहुवचन में क्या है यूयम और धातु में क्या है पठत, तो यूयम पठत हो जाएगा। मैं पढ़ता हूँ, इसी तरह से अहम पठामी हो जाएगा। आवाम सॉरी हम दोनों पढ़ते हैं आवाम पठावे, और हम सब पढ़ते हैं वयम पठामे। तो ऐसे ही अगर लरिट लकार देखें यानी कि फ्यूचर टेंस, तो वैसे ही हमें धातु हमारे माइंड में रखनी है और जो सबसे ऊपर हमने जो पढ़ा है उसे इसी सीक्वेंस पे याद रखना है। तो वह पढ़ेगा, वह के ही जगह हो जाएगा सह, और फिर धातु रूप में अगर उसी के ही जगह पे देखेंगे तो पठिष्यति, वे दोनों पढ़ेंगे तो पठिष्यतः, वे सब पढ़ेंगे ते पठिष्यन्ति, तुम पढ़ोगे त्वं पठिष्यसि, तुम दोनों पढ़ोगे युवाम पठिष्यत, तुम सब पढ़ोगे यूयम पठिष्यत, मैं पढ़ूंगा अहम पठिष्यामि, तुम दोनों हम दोनों पढ़ेंगे आवाम पठिष्यामि, और हम सब पढ़ेंगे वयम पठिष्यामि। उसके बाद है लंग लकार यानी कि पास्ट की बात होगी। उसने पढ़ा स अपठत, उन दोनों ने पढ़ा तौ अपठताम, उन सब ने पढ़ा ते अपठन, तुमने पढ़ा त्वम अपठ, तुम दोनों ने पढ़ा यूयाम अपठतम, तुम सब ने पढ़ा यूयम अपठत, मैंने पढ़ा अहम अपठम, हम दोनों ने पढ़ा आवाम अपठाव, हम सब ने पढ़ा वयम अपठाम। फिर उसके बाद है लोट लकार, पट्टु पठताम पठंतु, पठ पठतम पठत, पठानी पठावे पठामे। ये हो गया धातु, धातु हो गई है। और फिर अगर वाक्य देखें तो वह पढ़े स पठतु, वे दोनों पढ़े तौ पठताम, वे सब पढ़े ते पठंतु, तुम पढ़ो त्वम पठ, तुम दोनों पढ़ो युवाम पठतम, तुम सब पढ़ो यूयम पठत, मैं पढ़ूं अहम पठामी, हम दोनों पढ़े आवाम पठाव, और हम सब पढ़े वयम पठाम। फिर उसके बाद विधिलिंग लकार, उसे पढ़ना चाहिए स पठेत, उन दोनों को पढ़ना चाहिए तौ पठेताम, उन सबको पढ़ना चाहिए ते पठेयु, तुम्हें पढ़ना चाहिए त्वम पठे, तुम दोनों को पढ़ना चाहिए युवाम पठेतम, तुम सबको पढ़ना चाहिए यूयम पठेतम, मुझे पढ़ना चाहिए अहम पठेयाम, हम दोनों को पढ़ना चाहिए आवाम पठेव, और हम सबको पढ़ना चाहिए वयम पठेम। तो हमने ये एक धातु को उसके अलग अलग रूपों से हमने मतलब हिंदी के वाक्य को संस्कृत में कन्वर्ट करके देखा। तो इससे हमें क्या पता चला है कि सिर्फ हमें धातु ही आनी चाहिए मेनली तो, और जो मतलब शब्द रूप है उसका वो सीक्वेंस याद हो तो फिर हम इजीली वाक्य को कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद ऐसे ही क्रीड धातु का एग्जाम्पल लिया गया है। लट लकार में धातु हम लिख ही लेंगे, फिर एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। राम खेलता है, राम है क्रीडति, राम और श्याम खेलते हैं, राम और श्याम च क्रीडति, राम श्याम और भरत खेलते हैं, राम है श्याम है भरते च क्रीडति, क्रीडंती हो जाएगा। तुम खेलते हो त्वम क्रीडसि, तुम दोनों खेलते हो युवाम क्रीडतः, तुम सब खेलते हो यूयम क्रीडत, मैं खेलता हूँ अहम क्रीडामि, हम दोनों खेलते हैं आवाम क्रीडावे, हम सब खेलते हैं वयम क्रीडामे। फिर उसके बाद लरिट लकार, क्रीडिष्यति क्रीडिष्यत क्रीडिष्यन्ति क्रीडिष्यसि क्रीडिष्यत क्रीडिष्यत क्रीडिष्यामि क्रीडिष्यावे क्रीडिष्यामि। तो ऐसे ही जैसे हमने अब तक एग्जाम्पल्स किए हैं तो सिमिलरली ये भी हो जाएंगे। ऐसे ही क्रीड का लंग लकार है, उसने खेला स अक्रीडत, उन दोनों ने खेला तो अक्रीडताम, उन सब ने खेला ते अक्रीडन, तुमने खेला त्वम अक्रीडव, तुम दोनों ने खेला युवाम अक्रीडतम, तुम सब ने खेला यूयम अक्रीडत।
मैं खेला सॉरी मैं खेला अहम अक्रीडम, हम दोनों ने खेला आवाम अक्रीडाव, हम सबने खेला वयम अक्रीडाम। फिर उसके बाद इसका विधिलिंग लकार है और लोट लकार के एग्जाम्पल हैं। उसे खेलना चाहिए स क्रीडेत, उन दोनों को खेलना चाहिए तौ क्रीडेतम, उन सबको खेलना चाहिए त क्रीडेयु, तुम्हें खेलना चाहिए त्वम क्रीडे, तुम दोनों को खेलना चाहिए युवाम क्रीडेतम, तुम सबको खेलना चाहिए यूयम क्रीडेत, मुझे खेलना चाहिए अहम क्रीडेयम, हम दोनों को खेलना चाहिए आवाम क्रीडेव, और हम सबको खेलना चाहिए वयम क्रीडेयम। फिर है वह खेलें स क्रीडतु, वे दोनों खेलें तौ क्रीडताम, वे सब खेलें ते क्रीडंतु, तुम खेलो त्वम क्रीड, तुम दोनों खेलो युवाम क्रीडतम, तुम सब खेलो यूयम क्रीडत, मैं खेलूं अहम क्रीडामि, हम दोनों खेले आवाम क्रीडाव, और हम सब खेले वयम क्रीडाम। तो बस मेन चीज़ क्या है कि हमें सिर्फ काफ़ी टॉपिक्स हमारे पास ऐसे ही हैं जिसमें हमें एक दो रूल्स को सीखना है और हर जगह पे उसे ही अप्लाई करना है। तो ऐसे ही यहाँ पे भी है, अगर हमें धातु आती है तो हम इजीली किसी भी सेंटेंस को कन्वर्ट कर सकते हैं संस्कृत में। धन्यवाद।